हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग सब? होप सो सब बढ़िया चल रहा है। और गाइस अभी मैं आ गया एक नए चैप्टर के साथ, चैप्टर नंबर 11 sound. और अपन sound के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर इस वीडियो में मार्क करेंगे। बहुत ही छोटा वीडियो है, फटाफट कर लो मार्क और वो वो क्वेश्चंस पढ़ के चले जाना। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो फील फ्री टू कमेंट, मैं उस पर वीडियो आपके लिए बना दूंगा। तो गाइस स्क्रॉल डाउन करो, sound पे स्टार्ट करते हैं। तो sound की अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, जो जो इंपॉर्टेंट है बस वो वो अच्छे से करके चले जाओ, तुम्हारा सॉर्ट है, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करो, स्क्रॉल डाउन करो। यहाँ पे आपके पास सबसे पहला क्वेश्चन आया कि why are sound waves called as mechanical waves. ये पेपर में आता है तो प्लीज़ इसको अच्छे से कर लेना, रीज़न मैकेनिकल वेव्स क्यों बोला जाता है, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करो, स्क्रॉल डाउन करो। यहाँ पे आपको कंप्रेशन रेयरफैक्शन के बारे में डायग्राम दिए गए, कब कहाँ पे क्रेस्ट बनता, कहाँ पे ट्रफ होता, किसे वेवलेंथ कहते हैं। तो ये डायग्राम एक बार अच्छे से देख लेना, तीनों डायग्राम बहुत ही सिंपल है, ठीक है। नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे आओ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपके पास एक छोटा सा न्यूमेरिकल है sound वेव पे कि भाई आपके पास एक फॉर्मूला होता है फ्रीक्वेंसी का, ठीक है, वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी, स्पीड का फॉर्मूला। तो इसको यूज़ करो, सिंपल आंसर लेके आओ और फिर टाइम टेकन भी निकाल सकते हो डी अपॉन we से, ठीक है। अब इधर पे आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए। सबसे पहला क्वेश्चन गाइस जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है what are wavelength, frequency, time period and amplitude of a sound wave. चारों की डेफिनेशंस आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद गाइस क्वेश्चन नंबर थ्री आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये वाला क्वेश्चन अच्छे से करके जाना। स्क्रॉल डाउन करो, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ। Distinguish between loudness and intensity, ये भी कुछ स्कूल्स पूछते हैं, वन मार्कर टू मार्कर्स में, तो कर लेना, इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट भी नहीं है। ईको भाई इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो ईको वाला क्वेश्चन कर लेना। इसका न्यूमेरिकल कहाँ गया यार, ये रहा न्यूमेरिकल। ये न्यूमेरिकल काम का है, बहुत ही सिंपल न्यूमेरिकल है, एक बार ही रीड करो तुम्हें बहुत आसानी से बन जाएगा। इसके बाद गाइस स्क्रॉल डाउन करो, यूजेस रिवर्बरेशन, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर आप नीचे आओगे, नीचे आओगे, यहाँ पे भाई why are the ceilings of the concert halls curved, जो आपके कंसर्ट हॉल्स होते हैं वहाँ पे ऐसे कर्व टाइप का क्यों बनाया जाता है, तो आप देख सकते हैं ताकि sound प्रॉपरली हर जगह पहुँचे, राइट। तो ये वाला एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको पढ़ के जाओ, कुछ भी डाउट हो आप वीडियो पे पूछो, कमेंट पे पूछो, मैं आपको बता दूंगा। रेंज ऑफ हियरिंग की मैं बात करूँ तो आपको ऑडिबल क्या क्या रेंजेस है, अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड और इंफ्रासाउंड क्या होता है तो आपको पता होना चाहिए। तो अल्ट्रासाउंड के एप्लीकेशन भाई ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये वन मार्क का क्वेश्चन में आ सकता है कि भाई आपको कहाँ से कहाँ तक की रेंज सुनाई देती है, जैसे twenty hertz to twenty thousand hertz, तो ये वन मार्क में आएगा। उसके बाद गाइस ये जो है ना टॉपिक कि अल्ट्रासाउंड क्या क्या चीज़ें क्लीन कर सकता है थ्रू अल्ट्रासाउंड, तो आप बोल सकते हो कि भाई मैं हार्ड टू रीच ऑब्जेक्ट्स को क्लीन कर सकता हूँ जिसमें बहुत ही टफ है उसको क्लीन करना। ये डिटेक्ट करने cracks and flaws in the metal blocks, तो आप ये भी कर सकते हैं। देखो ये डायग्राम में आपको दिख भी रहा होगा, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भाई various parts of the heart images वगैरह बनाने के लिए, जिसको इकोकार्डियोग्राफी भी कहते हैं, वन मार्क का क्वेश्चन ये बन सकता है, ठीक है। फिर आपके डॉक्टर्स यूज़ करते हैं to Examine these parts of the organs, right. तो ये सारे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है गाइस, तो वो पेपर में आ सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ इनको करके जाना, पेपर में आएंगे वाले क्वेश्चंस, ठीक है। इसके का, इसके बाद गाइस नीचे जाओ, नीचे जाओ, यहाँ पे आपके पास कुछ एक्सरसाइज में भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहला कि वाई साउंड वेव को लॉन्गिट्यूडनल वेव भी बोला जाता है, तो ये आप अच्छे से करके जाओ, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पे अगर मैं देखूँ क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो ये वाला क्वेश्चन कर लेना। आपको दो फ्रीक्वेंसीज, आपको हियरिंग रेंज दी है फ्रीक्वेंसीज की twenty hertz to twenty thousand hertz, आपको बोला वेवलेंथ निकालो, राइट, और स्पीड ऑफ एयर दी गई है, तो ये अच्छे से करो। ये देखो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ और ट्वेल्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस बताओ रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव्स के, और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपका न्यूमेरिकल है। इसके बाद गाइस यहाँ पे how is ultrasound use for clearing, और ये जो लास्ट क्वेश्चन है कि भाई मेटल ब्लॉक में कैसे अपन अल्ट्रासाउंड की मदद से डिटेक्ट कर सकते हैं कि कहाँ पे क्रैक एंड ऑल, तो ये क्वेश्चन पेपर में आता है। तो last two are very important. तो गाइस ये आप इतना करके जाओ। ये वाला जो क्वेश्चन है what is a loudness, what are the factors that is depend on, ये भी क्वेश्चन कर लेना गाइस, ये भी आपके टू मार्कर्स में आने की चांसेस हैं। तो होप सो गाइस आपने इस चैप्टर के भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मार्क कर लेंगे। अब आपका टारगेट यही है कि आप ये क्वेश्चंस अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो ताकि भाई वो लोग भी पास हो जाएं और आप सबके सब एक साथ टेंथ में जाओ। आपको जो भी टॉपिक में से सीखना है आप मुझे बताओ, मैं उस पर न्यूमेरिकल्स आपको करा दूंगा, तो आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। तो see you soon, good bye, take care and पढ़ाई करते रहो। जाओ, बाय बाय।